मैं ही सबसे बेहतर हूँ यह नहीं कहता मैं, लेकिन मेरी कोशिश रहती है कुछ बेहतर करने की, कुछ बेहतरीन करने की। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi aadi ganesh. स्वागत करता हूं और प्रारंभ करते हैं। क्या आज अपनी ये वितान जो पुस्तक है, वितान भाग ए कक्षा 11 की, वितान भाग 1 कक्षा 11 की जो पुस्तक है वो कंप्लीट हो जाएगी आज। यानी कि जो चौथा अध्याय है जिसके अंदर हम भारतीय जो कलाएं हैं, चित्रकला हो गई, जितनी भी कलाएं इस अध्याय के अंदर हम देखेंगे, उन भारतीय कलाओं के विषय में इस अध्याय में बताया गया है। तो आपसे अनुरोध है वीडियो को आप लाइक कर दें, शेयर कर दें। पहली बार देख रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, घंटे वाले निशान पर क्लिक करें, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल आप मेरा ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैं प्रश्न वगैरह पूछता रहता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी डालता रहता हूँ। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा आपको, नहीं तो आप Kavi aadi ganesh हिंदी इस नाम से सर्च करेंगे, हिंदी आपको देवनागरी में लिखना है, इस नाम से सर्च करेंगे तो जिस पर 2900 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं उसी टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना है। देखिए साथियों, निरंतर जो डे वन से जुड़े हुए हैं उन साथियों को पता है कि हमने क्या कुछ करवा दिया है यहाँ पर, और बहुत गुणवत्तापूर्ण तरीके से, बहुत इत्मीनान से अच्छे से चीज़ें करवाई जा रही है। अभी तक हमने कक्षा 9 की दोनों पुस्तकें कृतिका और क्षितिज 1 कंप्लीट कर ली, कक्षा 10 की दोनों पुस्तकें कृतिका भाग 2 और क्षितिज 2 कंप्लीट कर ली। इसके अतिरिक्त कक्षा 11 में वितान आज पूर्ण हो ही जाएगी, और कक्षा 11-12 के लिए जो कॉमन रूप से हिंदी साहित्य इतिहास की जो अपना हिंदी लिटरेचर ना, वो किताब है जो जिसमें आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल जितनी भी चीज़ें वो किताब हमने कंप्लीट कर ली। तो ये सारी चीज़ें आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। चलिए प्रारंभ करते हैं। bhartiy klaaen आप सभी साथियों को शेयर करके जोड़ लीजिएगा कि कलाओं की अपनी भाषा होती है। जैसे हम अपने आसपास के परिवेश, प्रकृति या भावों और विचारों को भाषा में व्यक्त करते हैं, वैसे ही चित्रकारी, संगीत या नृत्य के माध्यम से भी हम अपने आसपास और प्रकृति को अभिव्यक्त जो करते हैं। और ये भी आप कमेंट करके बताइएगा, आप फर्स्ट पेपर जीके वाले पोर्शन के लिए भी कुछ चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो जीके वाले के लिए भी हम कुछ अध्यापक की व्यवस्था करें, कुछ ना कुछ आपके लिए करेंगे। आप कमेंट करके बताइएगा आप जीके का पोर्शन भी करना चाहते हैं कि हमारे साथ। हम जो कुछ देखते सुनते हैं उसे किसी न किसी रूप में और नए नए तरीके से कहना या अभिव्यक्त करना चाहते हैं। समुद्र में उठती गिरती लहरों को देखकर चित्रकार उसे रंगों में सजाता है। <coughs> देखिए, कला कोई सी भी हो सकती है, चित्रकला हो सकती है, संगीत कला हो सकती है, लेखन कला हो सकती है, देखिए, जो चीज़ भी हम देखते हैं उसको कोई व्यक्ति किस प्रकार से अनुभूत करता है, कोई उसके अंदर कुछ देखता है और वो फिर उसी के अनुरूप अभिव्यक्ति करता है। तो समुद्र में उड़ती गिरती लहरों को देखकर चित्रकार उसे रंगों में सजाता है, चिड़ियों की चहचहाट उसे गायक स्वरों में सजाता है और तो नर्तक मन के भावों को विभिन्न मुद्राओं में सजाता है। नाचने वाला उनको अलग तरीके से देखेगा, गाने वाला उनको अलग स्वरबद्ध तरीके से देखेगा और चित्रकार है जो उसको अलग तरीके से देखेगा। ये भीमबेटका की गुफाओं के चित्र हैं, ठीक है। और ये पाठ आपको जीके के अंदर भी मदद करेगा थोड़ी सी। चित्रों में तो कभी गीतों में, कभी नृत्य में, तो कभी संगीत में ये कहने सुनने की परंपरा सदियों से चल रही है और आज भी नए नए तरीकों से है जो लगातार जारी है। हर चीज़ को अलग अलग तरीके से कहना, जैसे कि हम कविता शायरी करते हैं तो हम हमारा कहना अलग होता है, हम जो अनुभूत करते हैं वो अभिव्यक्त करते हैं, चित्रकार अपने हिसाब से करता है। हमारा देश भारत उत्सवधर्मी है। किस प्रकार का है? उत्सवधर्मी है। हर चीज़ के अंदर उत्सव खोजता, उत्सव सेलिब्रेट करता, मनाता है। विविधता हमारी पहचान है। <coughs> विभिन्न संस्कृतियों और विभिन्न त्योहारों के साथ साथ विविध कलाएं भी हमारी अनूठी पहचान है। आपने देखा होगा कि भारत के अलग अलग राज्यों की अपनी अपनी विशिष्ट है जो कलाएं हैं। आपने ये भी देखा होगा कि हमारी कलाओं, त्योहारों, उत्सवों से अलग नहीं किया जा सकता। जो हमारी कलाएं हैं ना, उनको त्योहारों और उत्सवों से अलग नहीं कर सकते। हर उत्सव के ऊपर कुछ ना कुछ कला है जो चलती है साथ में। ये कलाएं जन्मोत्सव से लेकर शादी ब्याह, पूजा तथा खेतीबाड़ी से भी जुड़ी है। मनुष्य के जीवन से जुड़ी होने के कारण ही भारत की ये विशिष्ट कलाएं विरासत के प्रति हमें उत्साह और विश्वास है जो भर देती है। साथ ही नए साथी जुड़े उनको मैं बता दूं, क्लास अपने तीन बजे होती है, एक तो पाठों वाली, और शाम को आठ बजे अभी चल रहा है काव्यशास्त्र, ठीक है। क्या आपको यह नहीं पता पता क्या आपको यह नहीं लगता कि पर्वों, त्योहारों या फिर फसलों से कलाओं का जुड़ाव ही एक और इसे केवल मनोरंजन या अलंकरण होने से बचाता है, तो दूसरी ओर यही पहलू जो है प्राचीन परंपराओं की सतत निरंतरता को बनाए रखता है। साथियों देखिए, ये हमारे दैनिक जीवन की जो चीज़ें हैं, फसलें हैं, त्यौहार हैं, उनसे ये कलाएं जुड़ी हुई है, इसीलिए लगातार है जो अभी तक ये जीवित बनी हुई है। वास्तव में यही अतीत और वर्तमान के बीच जुड़ाव की कड़ी भी है, ठीक है, ये कलाएं भी। अगर हम आज पीछे मुड़कर देखें तो पाएंगे क्या कि जनजातीय और लोक कला शैलियों के सभी रूपों में एक व्यवस्था भी है जो दिखाई पड़ती है, जो आगे चलकर शास्त्रीय कलाओं का क्या बनी थी, आधार बनी। एक बात ध्यान देने की है, <coughs> माफ़ करें, कि शुरुआती दौर में सभी कलाओं का संबंध लोक या समूह से ही था। तो यहाँ से सवाल बन सकता है, ध्यान में रखिएगा, नोट कर लीजिए, इस लाइन को अंडरलाइन कर लीजिए।
कि शुरुआती दौर में सभी कलाओं का संबंध लोक या समूह से ही था। तो सवाल क्या बनेगा, शुरुआती दौर में सभी कलाओं का संबंध था लोक या समूह, और तीन विकल्प अलग दे दिए, तो आपको ध्यान में रखना लोक या समूह से ही था। बाद में चलकर जब इनका संबंध व्यवसाय से जुड़ा ना, तो व्यक्ति केंद्रित होती चली गई है, इंडिविजुअल, इंडिविजुअल होती चली गई है। मध्यकाल तक आते आते साहित्य, चित्र, संगीत, नृत्य कलाएं राजाओं और विभिन्न शासकों के संरक्षण में है जो चली गई और धीरे धीरे शास्त्रीय नियमों से में क्या बंधी। वे कलाकारों को अपनी अभिरुचियों के अनुरूप कलाओं को सुव्यवस्थित और परिष्कृत करने के लिए प्रोत्साहित भी है जो करते रहते थे। इस तरह मंदिरों और महलों में विकसित होती हुई ये जो कलाएं हैं ये शास्त्रीय स्वरूप ग्रहण करती गई। गुप्त साम्राज्य में पराकाष्ठा पर ये पहुंच गई कलाएं। भरतमुनि के नाट्य शास्त्र में देखिए, हमने हिंदी में भी पढ़ा था, काव्य शास्त्र में मैंने लिखवाया था। नाट्य शास्त्र किसका है? भरत मुनि का। तो यहाँ सवाल पूछा जा सकता है। इनका शास्त्रीय स्वरूप बना जो कला के लिए अब तक का प्राप्त सबसे महत्वपूर्ण शास्त्र। तो कला का महत्वपूर्ण शास्त्र कौन सा? नाट्य शास्त्र, रचनाकार भरत मुनि। शास्त्र ने संगीत, नृत्य, अभिनय कलाओं को एक शास्त्रीय कला का स्वरूप दिया, फिर भी लोक कलाएं अपनी जड़ों से पूरी तरह क्या जुड़ी रही। आगे हम बात करें तो आज की कलाओं की जड़ें लोक में ही है, चाहे चित्रकला हो, चाहे संगीत कला हो या फिर क्या नृत्य कला हो। आगे हम बात करें तो शास्त्रीय और लोक कलाओं के बीच कभी न खत्म होने वाला संवाद ही इनकी जो क्या है ताकत है। अब सर्वप्रथम हम देखते हैं चित्रकला को। देखिए, चित्रकारी प्राचीन काल से ही हमारे जीवन का क्या रही, अभिन्न हिस्सा रही है। जब हमारे पास भाषा नहीं थी तब भी चित्रकारी थी और यही जो अभिव्यक्ति है ये क्या माध्यम था। चित्रकारी ही प्राचीन काल में, पुराने समय में जो भाषा का क्या थी, माध्यम थी, अभिव्यक्ति का माध्यम थी। प्रागैतिहासिक समय में अपने वातावरण, रहन सहन, भावों और विचारों को मनुष्यों ने चित्रों के माध्यम से ही व्यक्त किया है। तो यहाँ से सवाल ये बन सकता है कि प्राचीन काल में, माफ़ कीजिएगा, प्रागैतिहासिक समय में वातावरण, रहन सहन, भावों और विचारों को मनुष्य ने किसके माध्यम से अभिव्यक्त किया? भाषा, चित्र, भाषा व चित्र या कोई नहीं। तो आप ध्यान में रखिएगा, चित्रों के माध्यम से। किसके माध्यम से? चित्रों के माध्यम से। पंक्ति आसान है लेकिन सवाल बन सकता है, तो ध्यान में रखना आप। बात करें सबसे प्राचीन चित्रों के नमूने, शैल चित्रों को देखिए, महाराष्ट्र की ये वर्ली शैली में बने चित्र हैं।
तो नमूने शैल चित्रों को ही माना जाता है। ये चट्टानों पर प्राकृतिक रंगों से बने हुए चित्र हैं। ये गुफाओं में मिलते हैं और मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफाएं शैल चित्रों के लिए जानी जाती है। ध्यान में रखना, ये सवाल पूछा जा सकता है कि जो मध्य प्रदेश में जो भीमबेटका की गुफाएं हैं ना, वो शैल चित्रों के लिए जानी जाती है। ठीक है, इन चित्रों में जीवन की क्या रोजमर्रा की जो गतिविधियां हैं, जैसे कि शिकार हो गया, नृत्य हो गया, संगीत हो गया, जानवर हो गया, युद्ध हो गया, साज सज्जा, ये सभी कुछ है जो दिखाई पड़ता है। मेरा प्रयास है आपको आराम से धीरे धीरे बहुत अच्छे से समझाता चलूँ, क्योंकि आप स्वयं पाठ पढ़ने बैठते हैं अगर किताब लेकर तो आपको आलस्य की अनुभूति हो सकती है, लेकिन मेरे साथ साथ करते चलेंगे तो आपका पूरा पाठ्यक्रम हो जाएगा अच्छे से, और आपको सुनते हुए, देखते हुए, अंडरलाइन करते हुए चलेंगे तो खोपड़ी में ज़्यादा चीज़ें स्थायी होती है। गुफाओं में कला सृजन की अति प्राचीन परंपरा रही है। एलोरा और अजंता की गुफाएं कलाकृतियों के लिए क्या है, विख्यात है साहब। देखिए एलोरा की गुफाओं में कैलाश मंदिर का चित्र, तो ये पूछा जा सकता है अजंता की गुफाओं कैलाश मंदिर का चित्र मिलता है। चौथी से छठी सदी के बीच गुप्त साम्राज्य कलाओं के लिए स्वर्ण युग कहलाता है। ध्यान में रखना, यहाँ सवाल पूछा जा सकता है कि चौथी से लेकर छठी सदी के बीच में जो गुप्त साम्राज्य है ना, वो कलाओं के लिए क्या कहलाता है, स्वर्ण युग कहलाता है, स्वर्ण काल कहलाता है साहब। वीडियो को लाइक नहीं किया अभी आपने अभी तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, और पहली बार देख लो सब्सक्राइब कर लो, घंटे वाले निशान पर भी क्लिक कर लो। अजंता की अजंता की गुफाएं उन्हीं दिनों खोदी गई, उनकी दीवारों पर चित्र बनाए गए। बाघ और बादामी की गुफाएं भी बाघ और बादामी की गुफाएं भी इसी जमाने की है। किस जमाने की है? चौथी से छठी सदी के। अजंता की गुफाओं के जो चित्र है इतने आकर्षक हैं कि वे आज तक के कलाकारों पर क्या गहरा असर डालते हैं। जो आज के कलाकार हैं वो भी देखते कि यार क्या कमाल बनाया है। ऐसा मानना है क्या कि अजंता के दीवारों पर बने <coughs> चित्रों को बौद्ध भिक्षुओं ने जो बनाया है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि अजंता की दीवारों पर जो बने चित्र हैं वो किसके द्वारा बनाया गया है, ऐसा माना जाता है तो बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा बनाया गया है। सातवीं और आठवीं सदी में चट्टानों को काटकर एलोरा की गुफाएं तैयार की गई। अब पूछ लिया जाए किस सदी में चट्टानों को काटकर एलोरा की गुफाएं तैयार की गई, तो आपको सदी ध्यान में रखनी है सातवीं और आठवीं। सातवीं और आठवीं सदी में चट्टानों को काटकर एलोरा की गुफाओं को तैयार किया गया, ये सवाल पूछा जा सकता है। इसकी सबसे बड़ी विशेषता है क्या कि इन्हीं के बीच कैलाश का बहुत विशाल मंदिर है और इन मानुषी कला सृजन को देखकर आश्चर्य होता है उन दिनों मनुष्य ने इसकी कल्पना कैसे की होगी और फिर उस कल्पना को साकार करने के लिए कितना परिश्रम किया होगा। हम तो केवल सोच भी नहीं सकते, कल्पना भी नहीं कर सकते यार ऐसे कैसे बनाए होंगे, इतनी अद्भुत पत्थरों पर बारीक काम किया गया है जो आज के कलाकार भी बड़ी मुश्किल से कर पाते हैं। लगभग इसी समय निर्मित एलिफेंटा की गुफाएं भी मिलती है और यहाँ त्रिमूर्ति की ज़बरदस्त मूर्ति है एलिफेंटा के। यहाँ दक्षिण भारत के महाबलीपुरम की विशाल मूर्ति कला और तंजोर की चित्रकला कला कौशल की क्या अद्भुत उदाहरण है। हम जिसे लघुचित्र के नाम से जानते हैं वे दो प्रकार के हैं। एक स्थायी जो कपड़ों, किताबों, लकड़ी या कागज पर किया जाता है। देखिए लघुचित्र के दो प्रकार बताएं। पहला एक स्थायी जो क्या कपड़ों पर, किताबों पर, लकड़ी या कागज पर किया जाता है। <coughs> देखिए यहाँ पर किवाड़ चित्रकारी राजस्थान के अंदर पुराने आप हवेलियों में देखोगे तो अलग ही तरीके के किवाड़ मिलेंगे आपको, दरवाजे। इनमें क्या आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ की कलमकारी, पंजाब की फुलकारी, महाराष्ट्र की वर्ली इत्यादि बहुत प्रसिद्ध है। तो ये देखिए चित्रकारी है आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ की क्या है कलमकारी है, पंजाब की क्या है फुलकारी है और महाराष्ट्र की क्या है वर्ली कला है। इनमें प्रयोग होने वाली सभी सामग्री क्या प्राकृतिक ही होती है। इन चित्रों की विशेषता क्या होती है कि इनकी विभिन्न प्रकार की शैलियाँ वनों गांवों के लोग अपनी अपनी पारंपरिक शैलियों में चित्रकारी जो करते हैं अपने अनुसार। राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में कलाकार जो हैं लकड़ी के मंदिरों पर चित्रकारी करते थे। देखिए ये पटचित्र देखिए उड़ीसा में। तो ये सवाल यहाँ से ध्यान में रखना आप कि राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में जो कलाकार और लकड़ी के मंदिरों पर चित्रकारी करते थे और इसे किवाड़ पेंटिंग भी क्या कहते हैं, ध्यान में रखिएगा, <coughs> माफ करें। और इस चित्रकारी में चित्र के माध्यम से सांस्कृतिक और ऐतिहासिक कथाओं को अभिव्यक्त किया जाता है। तो जो किवाड़ पेंटिंग होती थी, लकड़ी के मंदिरों पर चित्रकारी करते थे, इनमें क्या चीज़ होती है, सांस्कृतिक जो अपनी कल्चरल है और हिस्टोरिकल जो कथाएं हैं उनको अभिव्यक्ति दी जाती थी, प्रेजेंट किया जाता था। उड़ीसा के पटचित्र कथा में, उड़ीसा के पटचित्र कथा में कवि जयदेव के गीत गोविंद को भी क्या उकेरा गया। ध्यान में रखना, उड़ीसा की जो पटचित्र कथा है उसके अंदर कवि जयदेव के गीत गोविंद को भी क्या उकेरा गया है। इसे कागज या पत्तों पर गहरे लाल, काले, नीले रंगों से क्या उकेरते हैं। देखने की बात है कि गीत गोविंद के पदों को नर्तक ओडिसी नृत्य के माध्यम से भी अभिव्यक्त करते हैं, नर्तक भी अभिव्यक्त करते हैं उसको, और सभी कलाएं एक दूसरे से क्या है, संबद्ध है, जुड़ी हुई है। मिथिला की चित्रकारी में मधुबनी चित्रकला भी बहुत प्रसिद्ध है। <coughs> तो ये भी ध्यान में रखना, मिथिला की जो चित्रकारी है उसके अंदर मधुबनी जो चित्रकला है वो बहुत प्रसिद्ध है। और मधुबनी जो पेंटिंग्स होती है, अगर आप मैथिली ठाकुर को देखते हैं तो उनकी जो अभी नया जो घर बना है उसके अंदर मधुबनी, उनके दो तीन कमरों में मधुबनी पेंटिंग है जो बनाई हुई है। आज भी कलाकार अपनी इस कला को जिंदा रखे हुए हैं। आज के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी इन लघु लोक कलाओं की क्या बहुत मांग है।
अस्थायी कलाओं में कोहबर, एपण, अल्पना, रंगोली जैसी कलाएं काफ़ी प्रचलित है। तो अस्थायी कलाओं पूछ लिया जाए, अस्थायी कलाएं कौन कौन सी है? कोहबर, एपण, अल्पना, रंगोली, ये अस्थायी है। इन कलाओं का संबंध शादी, त्योहार और उत्सव उत्सवों से होता है। इन क्षेत्रीय भाषाओं में इन्हें क्षेत्रीय भाषाओं में अलग अलग नाम से जो जाना जाता है। आगे देखिए, वास्तव में हम बात करें तो उत्तराखंड में जिसे एपण कहते हैं, ये अस्थायी जो चित्रकारी कला है, चित्रकारी की कला है, एक चित्रकारी का प्रकार है एपण। इसको उत्तराखंड में जिसे उत्तराखंड में कहते हैं एपण, उसे ही राजस्थान में क्या कहते हैं? मंडुआ। उत्तराखंड में तो एपण कहते हैं, राजस्थान में मंडुआ कहते हैं, गुजरात में सतिया कहते हैं, महाराष्ट्र में रंगोली कहते हैं, बिहार में अरिपन कहते हैं, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में चौक पूर्णा कहते हैं, रंगोली बनाते हैं ना वही। दक्षिण भारत में कोलम के नाम से जाना जाता है। तो ये सभी नाम ध्यान में रखिएगा आप। उत्तराखंड में तो एपण कहते हैं, राजस्थान में मंडवा कहते हैं मारने, और गुजरात में सतिया, राजस्थान महाराष्ट्र में रंगोली, बिहार में अरिपन, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में चौक पूर्णा, दक्षिण भारत में कोलम के नाम से जाना जाता है। ये सभी किसी विशेष मांगलिक अवसर होते हैं ना, उन पर बनाए जाते हैं। आपने बनाओ ना साटिया वाटियार, उन्हें वही चीज़ें समझो आप। कलाओं का ये जो अद्भुत संसार हमारी संस्कृति की पहचान पहचान है, पर हम ये भी जानते हैं कि हिंदुस्तानी कला जितनी हिंदुस्तान में दिखाई पड़ती है, इससे कहीं अधिक है जो उसके बाहर भी है। ये ध्यान देने की बात है कि यहाँ की कला अन्य देशों में किस प्रकार है जो विकसित और सुरक्षित है। वास्तव में हिंदुस्तान के अंदर की ही हिंदुस्तानी कला को जानना उसकी आधी ही कहानी जानने के बराबर है। उसे पूरी तौर पर समझने के लिए हमें बौद्ध धर्म के साथ साथ मध्य एशिया, चीन और जापान चीन और जापान तक है जो जाना चाहिए। तिब्बत और बर्मा और श्याम में फैलकर नए रूप धारण करते हुए और फुटकर नए सौंदर्य पेश करते हुए हमें इसे देखना चाहिए। हमें कंबोडिया और जावा में इसके शानदार और बेमिसाल कारनामों को देखना चाहिए कि भारत ही नहीं, भारत की जो कलाकारी है वो भारत के बाहर भी <coughs> विशाल व्यापकता लिए हुए है। यह सच है कि भारतीय कलाओं का जो विस्तार है विश्व के अन्य भूभागों में भी हुआ, लेकिन उन कलाकृतियों के सृजन में क्षेत्रीय विशेषताएं हैं। गांधार शैली में बनी बुद्ध की प्रतिमा और तिब्बत की शैली में बनी बुद्ध प्रतिमा में अपनी अपनी क्षेत्रीय क्या पहचान है। राग मेघ मलार बूंदी चित्रकला की राजस्थानी शैली है। संगीत कला की बात करते हैं, चित्र के बाद में क्या किसकी बात करते हैं? संगीत कला की। तो भारत के प्राचीनतम संगीत का जो वर्णन है वो वैदिक काल में मिलता है। किस काल में? वैदिक काल में। विद्वान लगभग पाँच हजार ईस्वी पूर्व के समय को वैदिक काल मानते हैं। किस समय को? पाँच, लगभग पाँच हजार ईस्वी पूर्व के समय को वैदिक काल है जो माना जाता है। और इस समय में दो प्रकार के संगीत का उल्लेख है वैदिक काल में। कौन से? एक मार्गी तथा दूसरा देसी। एक मार्गी, दूसरा देसी। मार्गी संगीत धार्मिक समारोह से जुड़ा था, तो पूछ लिया जाए, यहाँ सवाल बन सकता है कि मार्गी जो संगीत था वो किन समारोह से जुड़ा हुआ था? धार्मिक सम्मेलनों, धार्मिक कार्यक्रमों, धार्मिक समारोह से जुड़ा हुआ था और नियम और अनुशासन से बंधा था। देसी लोक से जुड़ा था। देखिए मार्गी जो था संगीत ये धार्मिक समारोह से जुड़ा हुआ था और जो देसी था ये किससे? लोक से जुड़ा हुआ था। और जो नीति शतक है भर्तृहरि का, वहाँ पर ये पंक्तियाँ ये तो देख के पूछा जा सकता है। साहित्य संगीत कला विहीन है, ये कई बार पूछा भी गया है, पूछा जा सकता है क्या? पूछा भी गया। साहित्य संगीत कला विहीन साक्षात पशु पुच्छ विषाणहीन। आगे हम शास्त्र में पढ़ेंगे इसको कि साहित्य संगीत कला से क्या विहीन जो मनुष्य है वो साक्षात बिना पूंछ के क्या पशु के समान है। कौन कहते हैं? नीति शतक के अंदर भर्तृहरि कहते हैं। और ये पूछा जा सकता है क्या? मुझे लगता है कि पूछा जाएगा ही जाएगा, 1st ग्रेड या 2nd ग्रेड दोनों में कहीं से भी किसी में भी आ सकता है। लोक रुचि के अनुसार, लोक रुचि के अनुसार यह समूह में ही गाया जाता है। कौन? देसी जो संगीत है। सामवेद में गाने के जो निर्देश दिए गए हैं उससे यह पता चलता है कि वैदिक महर्षियों की पूजा और मंत्रोच्चार के तरीके को ही साम कहते थे। देखिए सामवेद में यही चीज़ें मिलती है आपको संगीत वाला सिस्टम ही, कि जो महर्षियों का जो पूजा और मंत्रोच्चार के तरीके थे ना, उनको ही साम कहते थे। हमारे यहाँ आगे चलकर संगीत का जो विकास हुआ इसकी जानकारी बहुत मिलती, बहुत नहीं मिलती। उसका कारण यह भी है कि हम भारतीय दस्तावेजीकरण है जो नहीं करते, नहीं करते थे। अब यहाँ पर ये चीज़ भी ध्यान में रखना, रेजिनल्ड ली में की जो बुद्धिस्ट आर्ट इन श्याम 1938 कैम्ब्रिज की प्रस्तावना का अंश जो यूएनए घोषाल की progress of greater Indian research इसके अंदर है जो उद्धृत है, ये भी आप ध्यान में रखना थोड़ा सा। अन्य कलाओं की तरह संगीत का वर्णन भी भरतमुनि के नाट्य शास्त्र में ही सबसे प्रमाणिक ढंग से जो मिलता है। चित्रकारों, अन्य जितनी भी कलाएं उनके अलावा संगीत का भी वर्णन है जो इसके अंदर मिलता है। यह आज के जो शास्त्रीय संगीत से बहुत अलग नहीं था। अगर आपके वीणा पर दक्षिण भारतीय संगीत को सुना हो तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज से हज़ार साल पहले संगीत का कैसा रहा होगा, संगीत कैसा रहा होगा और ये उसके कितना है जो करीब था। बात करें भारतीय संगीत सुरताल, राग और काल से संबंध है। भिन्न भिन्न समय के अनुसार राग भी अलग अलग हैं, जैसे ब्रह्म मुहूर्त में भैरव। तो ये पूछा जा सकता है सवाल यहाँ से कि ब्रह्म मुहूर्त में कौन सी राग? भैरव। मेघ राग का संबंध सुबह से दीपक, ब्रह्म मुहूर्त में भैरव और मेघ राग का संबंध सुबह से और दीपक और श्री राग का संबंध दोपहर से, तो कौशिक और हिंडोला रात में गाए जाते हैं। इन पंक्तियों को नोट कर लीजिएगा, अंडरलाइन कर लीजिएगा बुक में करो तो, कि ब्रह्म मुहूर्त में तो भैरव राग का संबंध है ब्रह्म मुहूर्त से तो, और मेघ राग का संबंध है सुबह से, दीपक और श्री राग का संबंध है दोपहर से, और कौशिक और हिंडोला का है रात में गाए जाते हैं ये राग। अगर अपने भारतीय अगर आपने भारतीय पारंपरिक वाद्य यंत्रों को ध्यान से सुना और देखा होगा तो आपका ध्यान इस ओर गया भी होगा कि भारतीय संगीतज्ञ किसी भी वस्तु से संगीत निकाल सकते हैं। वीणा, जलतरंग, रबाब, दोतार, बांसुरी सुनकर आप इस बात को समझ सकते हैं कि इन सब में प्रयोग किए जाने वाली जो चीज़ें हैं हमारे आसपास के रोज़मर्रा में प्रयोग होने वाली ही है। इस अद्भुत विशेषता के कारण यहाँ की जो कला है वो सबसे अलग है। यह सहजता और प्रकृति से जुड़ाव भारतीय कला की विशेषता है जो रही है। आगे हम बात करें तो हमारे यहाँ का जो मुख्य वाद्य है वो वीणा ही है। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारी पुरानी फिल्मों में गायक गायिका नाक से क्यों गाते थे? आज से 2000 साल पहले भी गायक नाक से गाना पसंद करते थे। इसका उल्लेख भारत के नाट्यशास्त्र में मिलता है। नाक से गाते थे, इसका उल्लेख किसमें मिलता है? नाट्यशास्त्र में। ये भी पूछा जा सकता है। संभवतः ये मुख्य वाद्य वीणा के सुरों तक पहुंचने की कोशिश का प्रभाव था। ध्यान देने की बात है कि यह उत्सव और उल्लास भरा संगीत भी धीरे धीरे नियमों से बंधा, इसका भी शास्त्र लिखा गया और बाद में चलकर एक शास्त्रीय परंपरा है जो क्या हो गई, शुरू हो गई साहब। आगे हम देखें तो संगीत भी लोक से जुड़ा है। इसमें संस्कार संस्कार गीत और ऋतु गीत भी खूब मिलते हैं। आपने गिरिजा देवी की आवाज़ में <coughs> मिर्ज़ापुर की कजरी है जो जरूर सुनी होगी। किसकी आवाज़ में? गिरिजा देवी की आवाज़ में। बच्चे के जन्म पर उत्तर प्रदेश का सोहर और विवाह के गीत सुने होंगे। उत्तर प्रदेश का सोहर गीत जन्म पर और विवाह के गीत सुने होंगे। यहाँ पर भी अपने शादी ब्याह के अंदर बच्चे के जन्म पर और मायरे वगैरह में गीत है जो गाते हैं। हर एक वस्तु का स्वागत गीतों से किया जाता है। बंगाल में वर्षा मंगल का, वसंतोत्सव का, ग्रीष्मोत्सव का और गीतों के बिना कहाँ संभव है साहब। हर समय की कुछ न कुछ नए गीत है जो उनसे जुड़े हुए हैं। मध्यकाल तक आते आते हम बात करें तो अन्य कलाओं की तरह संगीत भी व्यावसायिक हो गया, पर भारत का सबसे अच्छा समय वह था जब संगीत मनुष्य के जीवन का जरूरी अंग था। ऐसी कई कहावतें भी है जो मिलती है। आज भी जो संगीत है जो रूह को सुकून देता है, पर संगीत होना चाहिए। कुछ और तरीके का धूम धड़ाका भी चल रहा है आजकल। अब बात करते हैं नृत्य कला की। चित्रकला, संगीत कला और उसके बाद में नृत्य कला। भारतीय संगीत की तरह नृत्य में भी कम बदलाव आए हैं। पहले के नर्तक और आज के नर्तक भी भारतीय नृत्य कला के नियमों का क्या पालन करते हैं, जिसका आधार है अभिनय।
इसका भी मूल शास्त्र भरत मुनि का जो क्या है, नाट्यशास्त्र ही रहा है। नृत्य कला का भी नाट्यशास्त्र में नृत्य और नृत्य दो शब्द मिलते हैं, ये दोनों अभिनय के ही क्या है, अलग अलग रूप हैं। देखिए, नृत्य यानी अभिनय, इसमें शब्द और भंगिमा महत्वपूर्ण है और नृत्य में भाव और भंगिमा महत्वपूर्ण है। अंडरलाइन कर लीजिए, पूछा जा सकता है नृत्य में क्या है, नृत्य का मतलब अभिनय केवल, इसमें शब्द और भंगिमा, शब्द और भंगिमा महत्वपूर्ण है और नृत्य जो है इसके अंदर भाव और भंगिमा महत्वपूर्ण है। तो केवल शब्द और भाव का फर्क है, नृत्य में शब्द और नृत्य में भाव। भारत जो है वो लोक नृत्य से समृद्ध रहा है। हर राज्य के अलग अलग समुदायों की अपनी नृत्य कलाएं रही है जो हमारे रोज़मर्रा के जीवन से जुड़ी हुई है। जीवन में जितने अनुष्ठान है उन सब में नृत्य कलाओं का भी क्या है, संबंध है। जैसे हम बात करें खेती से जुड़े समुदाय के जीवन में ऋतुओं का बदलना, फसलों की बुआई या कटाई सभी महत्वपूर्ण घटनाएं हैं। ऋतुओं का बदलना उनके पाँवों को चंचल कर देता है। वर्षा होती है तो उनके पाँव थिरक उठते हैं। भारत के हर राज्य में यही भाव मिलते हैं। कश्मीर से दार्जिलिंग तथा समूचे हिमालय के क्षेत्र में एक और शस्त्रों शस्त्रों और युद्धों को नृत्य कला शालीनता से प्रस्तुत करते हैं, तो दूसरी ओर गेहूं की फसल जो है वो बोने को भी एक उत्सव बना देते हैं। सभी लोक नृत्यों में एक गोलाई में नर्तक हाथ में हाथ मिलाए तरह तरह के करतब दिखाते हैं। पंजाब की महिलाएं गिद्धा करती है। पंजाब की महिलाएं क्या <coughs> क्या नृत्य गिद्धा करती है। राजस्थानी महिलाएं अपनी ओढ़नी से चेहरे को ढककर घूमर करती है। गुजरात में डांडियों के सहारे क्या होती है, स्त्रियां क्या करती है, गरबा करती है और पुरुष भी डांडिया रास है जो करते हैं, जो गरबा का ही एक और ऊर्जा भरा रूप है डांडिया रास। महाराष्ट्र के मछली पालन से जुड़े समुदाय की हम बात करें तो हाथों में हाथ डालकर एक दूसरे कंधे पर चढ़कर एक पिरामिड सा बना लेते हैं। और वहीं महाराष्ट्र का जो लावणी नृत्य है, पूछा जा सकता है लावणी, महाराष्ट्र का लावणी नृत्य अपने अद्भुत ऐन्द्रिक आकर्षण के लिए प्रसिद्ध है। तो ध्यान में रखना, महाराष्ट्र का जो लावणी नृत्य है वो अपने अद्भुत ऐन्द्रिक आकर्षण के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। मैसूर में डोडवा कबीले के लोग बालाकल नृत्य करते हैं, तो ध्यान में रखना इसको भी, ये भी पूछा जा सकता है क्या कि मैसूर में जो डोडवा कबीले के लोग कौन सा नृत्य करते हैं, बालाकल नृत्य करते हैं। कौन सा? बालाकल। इसमें रंगीन वेशभूषा के साथ साथ हाथ में तलवारें होती है। केरल के कुरुवांजी, केरल केरल कैसे कह कुरुवांजी, केरल के कुरुवांजी नृत्य को भरतनाट्यम का प्रेरणा स्रोत माना जाता है। देखिए साहब, केरल का जो कुरुवांजी नृत्य है ना, उसको जो भरतनाट्यम है ना, इसका प्रेरणा स्रोत माना जाता है। गुजरात का टिप्पणी नृत्य भी, ये सारे नृत्य याद रखिएगा, नोट कर लीजिए या अंडरलाइन करते चलिए बुक में। गुजरात का टिप्पणी नृत्य भी समूह के साथ होता है और यह फसल की कटाई के बाद खलियान में किया जाता है। कब किया जाता है? गुजरात का टिप्पणी नृत्य प्रसिद्ध है, समूह के साथ होता है और ये फसल की जब कटाई हो जाती है उसके बाद में खलियान में किया जाता है। असम का सत्रिय नृत्य, लोक नृत्यों में भी निकोबारी अंडमान निकोबार से जुड़ा हुआ है और अरुणाचल प्रदेश में निशी, असम का बिहू, आंध्र प्रदेश का कोलहम, तो वहीं पंथी और राउत छत्तीसगढ़ तथा झारखंड के लोक नृत्य प्रसिद्ध साहब हैं। गुजरात का अपने गरबा और रास टिप्पणी, हिमाचल का नागमेन और किन्नौरी, बंगाल, उड़ीसा, झारखंड का छाओ उल्लेखनीय है। हिमाचल नागमेन और किन्नौरी, हिमाचल का क्या नागमेन और किन्नौरी है, बंगाल, उड़ीसा, झारखंड का क्या छाओ है, ये नृत्य हैं, ध्यान में रखना। अलग अलग राज्यों के ये नृत्य जो है भिन्न भिन्न नामों से जाने जाते हैं, पर इनमें एक समानता भी है। क्या? ये सभी नृत्य समूह में होते हैं, ग्रुप में होते हैं। सभी का संबंध जो है प्रकृति और जीवन से है। सभी में स्त्री पुरुष एक साथ मिलकर नाचते हैं। राज्य की सीमाएं भला कला को कैसे बांध सकती है। ध्यान देने की बात यह भी है कि नृत्यों का संबंध विभिन्न धार्मिक अनुष्ठानों से भी है। कैसे? पर यह किसी एक धर्म में नहीं बल्कि लगभग सभी धर्मों में दिखाई पड़ता है कि भारतीय लोग जो है इस तरह थिरकता हुआ कब शास्त्रों और नियमों में बंधा, यह ठीक ठीक तो नहीं कहा जा सकता, पर इनका भी आधार भरत मुनि का क्या नाट्यशास्त्र ही है। विद्वानों का यह मानना है कि लोक नृत्य से ही क्या शास्त्रीय नृत्य है जो विकसित हुआ था। लोक नृत्य से ही शास्त्रीय संगीत संगीत जो है, ये माफ़ कीजिए, शास्त्रीय नृत्य जो है विकसित हुआ <coughs> माना जाता है साहब। भारतीय नृत्यों को देखकर कुछ लोग ऐसा सोचते हैं क्या कि यह सिर्फ हाथ और पैर की गति से जुड़ा है। अगली बार आप ध्यान से देखिएगा तो भारतीय नृत्य में सभी अंगों की गति लय महत्वपूर्ण है। भारतीय नर्तकों को आंख, भौहों या फिर नासिका के माध्यम से ही खुशी, दुख, क्रोध, विभत्स आदि भावों का अभिव्यक्त करने में क्या महारत हासिल है। देखे होंगे आपने पुराने नृत्य जो माधुरी दीक्षित वगैरह करती थी तो आंखों से जो इशारे, मतलब नृत्य में आप जो चीज़ कहकर अभिव्यक्त कर सकते हो वो सारी की सारी नृत्य के माध्यम से, मुख मुद्राओं के माध्यम से अभिव्यक्त की जा सकती है। वो कला होनी चाहिए। इन्हीं भाव भंगिमाओं के जरिए महाभारत और रामायण जैसी कथाओं तक को कह देने की परंपरा नृत्य कला में जो मिलती है। बांस नृत्य मिजोरम का, बांस नृत्य किसका? मिजोरम का। भारतीय नृत्य का सबसे आकर्षक रूप है हाथों की विभिन्न मुद्राएं। इनके माध्यम से मनुष्य के भावों से लेकर जानवरों के भावों तक को क्या दिखाया जा सकता है। इन शास्त्रीय नृत्यों में मुख्य रूप से केरल का क्या कथकली, केरल का कौन सा कथकली, ये कई बार पूछा गया। मोहिनीअट्टम उत्तर प्रदेश का कथक, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी, ये भी पूछा गया। आंध्र प्रदेश का कौन सा कुचिपुड़ी, उड़ीसा का ओडिसी, मणिपुर का मणिपुरी, कर्नाटक और तमिलनाडु का भरतनाट्यम जो मौजूद है।
असम के सत्रिय को भी शास्त्रीय नृत्यों में शामिल किया गया है। किसको? असम के सत्रिय को। इन सभी का संबंध किसी न किसी राज्य और उनकी परंपराओं से है। चूँकि इस इन इस नृत्य को सीखने के लिए बहुत साधना की ज़रूरत होती है। आजकल तो टेरेंस के डांस प्लस पता नहीं क्या क्या आ गया, इसलिए ज़्यादातर हिप हॉप पर अलग ही है आजकल तो सिस्टम। व्यवसाय की सीखते थे। ये संदर्भ भी आता है कि बाद में आगे चलकर महलों में राजकुमारी और राजकुमार भी है जो नृत्य करते थे, पर सार्वजनिक रूप से नहीं। शास्त्रीय नृत्यों के स्वरूप में बहुत परिवर्तन हुआ है। वर्तमान समय में इन्हें देखकर दो तीन सौ साल प्राचीन नृत्य कला से भी इन्हें पूरी तरह से नहीं जोड़ा जा सकता। भारतीय कलाएं लोक से शास्त्रीय रूप तक अचानक नहीं पहुंची है साहब, वर्षों इनके बीच संवाद होता रहा है। और आज के मंचों या फिल्मों में जो संगीत या नृत्य मिलता है उनमें दोनों का मिला जुला रूप अधिक दिखाई पड़ता है। हमारा ध्यान इस पर भी जरूर जाना चाहिए कि हर एक राज्य में सभी कलाओं के बीच में क्या एक अंतर संबंध दिखेगा। और उत्तर भारत में बांस नृत्य, बांस क्राफ्ट कला और या फिर बांस के वाद्य यंत्र इसके क्या है उदाहरण है। ध्यान देने की बात यह भी है कि सभी कलाएं धीरे धीरे समूह से व्यक्ति कला का रूप धारण करिए। जहाँ पर ये सारे नृत्य, तमाम जो नृत्य हैं ये समूह के ग्रुप के अंदर होते थे, अब व्यक्तिगत होते जा रहे हैं, सोलो परफॉर्मेंस होती जा रही है। इसका कारण है जो निश्चित रूप से व्यवसाय भी रहा है। सभी लोक नृत्यों में साथ साथ एक ताल में पैरों का उठना, हाथों का एक दूसरे से जुड़ना अपने आप में भारत के अद्भुत साहचर्य और प्रेम भावना के संकेत हैं। क्या यह अनायास रूप से कलाओं में आया होगा? <coughs> समूचा समूचा मानव जीवन, समूची प्रकृति क्या अनायास ही कला का विषय बने होंगे? इनका संबंध भारत की प्रेम भावना के क्या साथ साथ भारतीय संस्कृति में जो निहित वसुधैव कुटुंबकम की जो भावना है कि सारा संसार ही क्या है, परिवार है, अवश्य होगा। और यही कारण है कि यहाँ की कलाओं का मुरीद आज भी क्या है, पूरा विश्व है साहब। तो ये था अपना अध्याय कंप्लीट हो चुका है। लेखकों के बारे में हमने हर अध्याय के अंदर पढ़ ही लिया था। अब आपसे अनुरोध है, ये अपनी पुस्तक है जो कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करो अभी अभी वीडियो को। आप जितने भी आपके फेसबुक पर, इसमें टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर ग्रुप है और व्यक्तिगत रूप से जो भी साथी तैयारी करने के लिए जुड़े उनको शेयर करो आप, और बोलो कि चैनल को क्या करो, सब्सक्राइब करो आप। आपने भी नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जो घंटी है उस पर क्लिक करो और ऑल लिखा हुआ आएगा उस ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करो ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। मेरा एक दूसरा यूट्यूब चैनल है, उस पर आज भी एक मोटिवेशनल वीडियो डाला है। चैनल का नाम है आदि की आवाज़। अगर आप पढ़ाई नहीं कर पा रहे हो, कोई ना कोई समस्या आ रही है आपके, तो उस उन वीडियोज़ को आप ज़रूर देखिएगा। इस चैनल पर जाकर आदि की आवाज़ पर मोटिवेशनल वीडियो आपको अवश्य ही मदद मिलेगी। टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाइए, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नाम क्या है, Kavi Aadi गणेश और हिंदी, हिंदी आपको देवनागरी में लिखना है। इस नाम से वह सर्च करोगे जिस पर उनतीस सौ से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, उसी टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन
करना। और जीके की भी आप क्लासें चाहते हैं बेहतरीन ढंग से तो आप कमेंट करके बताइएगा, हम उस पर विचार करेंगे। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।